Azoospermia. एक परिवार को पूरा करने में जितना सहयोग महिला का होता है उतना ही पुरुष का भी योगदान होता है। यदि दोनों में से किसी भी व्यक्ति को कोई भी समस्या हो तो एक बच्चे का सपना साकार करने में कई बाधाओं का सामना करना पड़ता है। बदलते लाइफस्टाइल के कारण दंपतियों में कई कारणों की वजह से निसंतानता की समस्या देखने को मिल रही है। एक समस्या जो पुरुषों में पाँच प्रतिशत तक देखने को मिल रही है, जिसे
Nil sperm, no sperm, spermatorrhea, azoospermia.
आदि कहा जाता है। Azoospermia क्या है? अशुक्राणुता, जिसे medical टर्म में azoospermia कहा जाता है, यह पुरुषों में होने वाली समस्या है जो पुरुषों में बांझपन का आम कारण है। Azoospermia की समस्या में पुरुष के सीमेन में स्पर्म की संख्या शून्य हो जाती है। इसके अलावा यदि किसी पुरुष के सीमेन में स्पर्म की संख्या सामान्य से कम होती है, उसे ओलिगोस्पर्मिया कहते हैं। दोनों ही स्थिति में पुरुष एक सामान्य प्रेगनेंसी को करने में सक्षम नहीं होता। Azoospermia के कारण। जिस व्यक्ति को azoospermia की समस्या होती है, उसे जल्द ही अपना उपचार शुरू कराना चाहिए। Azoospermia उपचार से पहले स्पर्म की कमी के कारण को जानना महत्वपूर्ण है, चाहे वह एक obstructive azoospermia या non obstructive azoospermia हो। Azoospermia दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया जा सकता है। Obstructive azoospermia, इसका मतलब है कि स्पर्म आमतौर पर टेस्टिकल के अंदर उत्पादित होते हैं, लेकिन जब प्रजनन ट्यूब में कोई रुकावट या बाधा हो जाती है तो स्पर्म को बाहर नहीं निकलने देती। Non obstructive azoospermia, इसका मतलब है कि ट्यूब खुले हैं लेकिन स्पर्म उत्पादन में समस्या है। कोई स्पर्म पैदा नहीं होता है या स्पर्म उत्पादन का स्तर बहुत कम होता है। स्पर्म का स्तर इतना कम होता है कि यह टेस्टिकल से बाहर नहीं आ सकते हैं और केवल टेस्टिकल के अंदर पाए जा सकते हैं। Azoospermia के लक्षण। एक आदमी को कैसे पता चलेगा कि उसके सीमेन में स्पर्म की संख्या शून्य है? हालांकि यह कोई बीमारी नहीं है, यह एक ऐसी स्थिति है जो शरीर के एक निश्चित कार्य की अनुमति नहीं देती है। यह किसी अंग के खराब होने के कारण होता है या नलिकाओं में रुकावट के कारण भी हो सकता है। इस मामले में यह स्वस्थ स्पर्म के उत्पादन को रोक देता है। निल स्पर्म के कोई विशिष्ट बाहरी लक्षण नहीं होते हैं। एक पुरुष इस स्थिति में पूरी तरह से स्वस्थ दिखाई देता है। इस समस्या के कोई लक्षण दिखाई नहीं देते हैं, इसलिए आमतौर पर एक पुरुष को यह भी पता नहीं होता है कि उसे कोई समस्या है। Azoospermia की समस्या कितनी आम है?
Azoospermia की समस्या बहुत ही सामान्य नहीं है। इस समस्या से पूरे पुरुष आबादी का केवल एक प्रतिशत ही प्रभावित है। शुक्राणु की अनुपस्थिति प्राकृतिक अवधारणा पर रोक लगाती है। एक पुरुष के लिए अपने सीमन में शुक्राणु होने का अर्थ है एक बच्चे के पिता बनने के लिए सक्षम होना। विशेष रूप से शहरी क्षेत्रों में पुरुष बांझपन काफी आम है। जब कोई दंपति गर्भधारण करने में सक्षम नहीं होते हैं तो वहां एक उच्च संभावना का कारण पुरुष बांझपन हो सकता है। बांझपन के लिए उपचार की तलाश करने वाले दंपतियों में लगभग 20% शून्य शुक्राणुओं से ग्रस्त होते हैं। azoospermia का पता लगाने के लिए डॉक्टर आपसे कुछ महत्वपूर्ण सवाल कर सकते हैं। यह सवाल सेक्स लाइफ से जुड़े हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ जांच कराने की भी सलाह दी जाती है। azoospermia का विशेष रूप से इलाज उसके प्रकार और कारणों के आधार पर किया जाता है। पुरुषों को अपनी इस तरह की समस्या को बताने में शर्मिंदगी महसूस होती है, इसलिए वे इसका निदान या फिर इलाज नहीं करवाते हैं। लेकिन आज के बदलते दौर में इस तरह की समस्या का इलाज संभव है। कोशिश करें कि डॉक्टर से सही समय पर सलाह लें।